अस्सलाम दोस्तों, मैं हूं Muhammad Aamir iqbal और आज की इस वीडियो के अंदर हम लर्न करेंगे कि किस तरीके से हम Autoblogging कर सकते हैं, किस तरीके से हम वो ब्लॉग बना सकते हैं जिसके ऊपर ऑटोमेटिक पोस्ट होंगी। तो सिंपल क्विकली हम वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले आपने अपनी डोमेन के वर्डप्रेस के एडमिन पैनल में जाना है और यहाँ होगा एप्लीकेशन पासवर्ड और यहाँ आपने जो है नेम देना है। फॉर एग्जांपल हम आमिर दे देते हैं यहाँ एंड ऐड न्यू पासवर्ड। ये हमारे पास पासवर्ड आ गया, इस पासवर्ड को आपने कॉपी कर लेना है, नंबर वन चीज़। उसके बाद आपने जाना है ओपन ए आई पर। गूगल में आप ओपन ए आई लिखेंगे तो ये आपके पास यूआरएल आ जाएगा, इसको आपने ओपन कर लेना है और यहाँ आपने लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके पास इस तरीके से आ जाएगा chat gpt and API. आपने एपीआई के ऊपर क्लिक कर देना है। एपीआई के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरह इस तरीके से आ जाएगा। तो एपीआई कीज़ है होंगी, यहाँ मेरे पास काफ़ी ज़्यादा हैं तो लाइक मैं टेस्टिंग कर रहा था। तो यहाँ क्रिएट न्यू के ऊपर करेंगे तो यहाँ आप अपना जो भी है, फॉर एग्जांपल हम यहाँ दे देते हैं aamir iqbal और यहाँ आप क्रिएट करेंगे सीक्रेट की तो आपके पास एक की आ जाएगी। फॉर एग्जांपल जस्ट मैं करता हूँ, ये मेरे पास की आ गई, मैंने इसको कॉपी कर लिया, इसको डन कर दिया। एक नोट नोट पैड फाइल के अंदर हम लिख लेते हैं एपीआई की और यहाँ हम अपनी एपीआई की पेस्ट कर देते हैं और इसके बाद हम कर देते हैं पासवर्ड, ठीक है। और यहाँ मैंने वो जो पासवर्ड था यहाँ पेस्ट कर दिया, ठीक हो गया। अब हमारे पास एपीआई की भी आ गई है, हमारे पास पासवर्ड भी आ गया है और डोमेन नेम हमारे पास ऑलरेडी है। तो अब हम चलते हैं अपने स्क्रिप्ट की तरफ। अच्छा, स्क्रिप्ट से करने से पहले हमने आ, आपने गूगल पे जाना है और लिखना है डाउनलोड पाइथन और पाइथन के ऊपर क्लिक कर देना डाउनलोड के ऊपर और यहाँ से आपने ये वर्जन डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही आपके पास डाउनलोड होगा आप डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो आपके पास इस तरीके से आ जाएगा। अच्छा, ये आपने याद रखना है कि ये आपका जो यूज़र नेम है ये कहाँ इंस्टॉल हो रहा है, क्योंकि आपने जो आपका जो आ, आ, फाइल होगी वो भी हम इसी के अंदर वो करेंगे। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है बट मैं आपके सामने दोबारा इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक करता हूँ और जस्ट इसको इंस्टॉल कर देता हूँ। जब तक इंस्टॉल हो रही है मैंने कहा कुछ खा पी लें। तो जी सेटअप हो गया और इसको अब हम कर देते हैं क्लोज और इस वेबसाइट को भी कर देते हैं क्लोज। अच्छा, अब ये स्क्रिप्ट आ गया। अब ये स्क्रिप्ट आपको आ, मैं कहाँ मिलेगा, कहाँ ये मैं कहाँ सेंड करूँगा ये भी मैं आपको बता दूँ जो आ, लोग न्यू हैं। ये मेरा टेलीग्राम के ऊपर चैनल है, वेरीफाइड है, लर्न विद aamir iqbal, ठीक है। ये इसका लिंक भी है T dot me dot sultanofmultan, यहाँ ज्वाइन कर लेंगे तो यहाँ आपको ये स्क्रिप्ट जो है मैं सेंड कर दूंगा।
अब यहाँ से हमने ये पासवर्ड उठाया, इसको हमने कॉपी करना है और यहाँ पर ये जो पासवर्ड है इधर हमने पेस्ट करना है इसको, और इसको यहाँ से स्पेस आपने रिमूव कर देनी है। अच्छा, यहाँ आपका aamiriqbal डॉट इन्फो है, यहाँ आपकी डोमेन आ जाएगी। ये जो दूसरा पार्ट है ये इसी तरीके से आपका रह जाएगा, ठीक हो गया। और यहाँ आपकी जो है एपीआई की जो हमने बनाई थी वो हम लगा देंगे। ये हमने एपीआई की, की भी पेस्ट कर दी। अच्छा, अब इसके अंदर आप इसको खुद भी बना सकते हैं, खुद भी इसको जिस तरीके से भी आपने अपने अपना स्क्रिप्ट या जिस तरीके से भी आपने chat gpt को यूज़ करना है। मैंने सिंपल आ, मैंने ये वाले वर्ड्स लिखे हैं कि इनको जो है ये वर्ड नहीं यूज़ करने, और जो भी मैंने अपने तरीके से थोड़ा सा वो किया, ये प्रॉम्प्ट है इसका, ठीक है ना। इसको भी आप खुद लिख सकते हैं, ठीक है। अपना जो भी आपका प्रॉम्प्ट है, जिस तरीके से भी आप chat gtp को यूज़ करते हैं, chat gpt को उस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये सिंपल आप देख सकते हैं, मैंने ये पूरा प्रॉम्प्ट है, ये मैं आपको एज it they दूंगा, आप इसके अंदर जो भी ऐड कर, करना हो आप कर सकते हैं। ठीक हो गया। अच्छा, अब हम नीचे आते हैं और यहाँ हमारे पास कैटेगरी, आप अपनी उसको जो है कैटेगरी असाइन करेंगे, आपने कौन सी कैटेगरी में अपने आर्टिकल को डालना है। अगर आपने इस स्क्रिप्ट को पांच डिफरेंट डिफरेंट जो है डॉग में भी रन कर सकते हैं, तो पांच कैटेगरी डिफरेंट आप बना सकते हैं, न्यूज़ की, हेल्थ की, पेट्स की, जिस जो भी आपकी निश है, जिस तरीके से भी है उसको उस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। सो इस वजह से ये मैंने कैटेगरी ऐड की। अगर आपने नहीं करना तो आप स्क्रिप्ट को भी चेंज कर सकते हैं, वो भी मैं आपको आगे इंशाल्लाह बता देता हूँ कि किस तरीके से। जस्ट मैं भी बता दूँ, जैसे इसको पूरे को हम कॉपी करते हैं। मैं chat gpt के अंदर आया, मैंने ये पेस्ट की है और अब मुझे इसके अंदर से अगर फॉर एग्जांपल जो भी चीज़ निकालनी है या ऐड करनी है, तो फॉर एग्जांपल अगर मैंने यहाँ से कैटेगरी का जो पार्ट है या जो भी उसका प्रॉम्प्ट है वो निकालना है, तो मैं यहाँ जस्ट सिंपल लिख दूंगा remove category section from this script, तो वो यहाँ से इसको रिमूव कर देगा। और अगर आपने ऐड करना है, कोई भी चीज़ आपने ऐड करनी है, तो इसके अंदर आप यहीं से ऐड कर सकते हैं। उसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका जो कीवर्ड्स हैं वो कौन सी फाइल में आएंगे। फॉर एग्जांपल ये smile dot T X T ये एक फ़ाइल है मेरी, तो इसके अंदर आपके कीवर्ड आएंगे। ये अगर smile dot T X T ये मेरे कीवर्ड्स हैं, ठीक हो गया। और ये जो मेरा है ये स्क्रिप्ट है और दोनों का जो नाम है, इसका नाम है web one dot P P Y और ये जो फाइल है smile dot T X T. यहाँ आप जो अपनी फ़ाइल होगा, जो आपकी फ़ाइल का नेम होगा, वो यहाँ आपने अपनी कीवर्ड की फ़ाइल का आपने नाम डाल देना है। ठीक हो गया। अब हम इसको रन करते हैं।
सी एम डी लिखेंगे आप, आपके पास इस तरीके से आ जाएगा। अच्छा, दोनों फाइल्स आपकी इस डायरेक्टरी के अंदर कॉपी होनी चाहिए। जो भी आपका यूज़र है, यूज़र के आगे जो भी आपका नेम है, आपके कंप्यूटर का नाम, उसके अंदर। मैं यहाँ इसकी जो कैटेगरी है वो चेंज कर देता हूँ। यहाँ एक न्यू कैटेगरी बना लेते हैं, फॉर एग्जांपल टेस्ट, ठीक हो गया। और यही कैटेगरी हम अपनी वेबसाइट में भी बनाते हैं, post category test, add new category, test की कैटेगरी बन गई है। यहाँ हमने लिखना है पी वाई, यहाँ P Y T H N Python, and जो आपकी फाइल का नाम है web one dot P Y, ठीक हो गया। और उसके बाद हमने एंटर कर देना है। अब ये क्या करेगा कि ये वहाँ से एक कीवर्ड पिक करेगा और उसके बाद आपकी वेबसाइट के ऊपर one by one, one by one posting करता जाएगा। आप इसको मिनिमाइज़ कर दें, आप सो जाएं और सोते हुए पोस्टें करें, सोते हुए पैसे तो नहीं, सोते हुए पोस्टें। अच्छा जी, ये इसने एक पोस्ट कर दी है और मैं पोस्ट के अंदर जाता हूँ, ऑल पोस्ट के ऊपर जाता हूँ और ये देखें ये भी इसने की है। और अगर आप इस पोस्ट को देखें टेस्ट कैटेगरी के अंदर, तो ये देखें प्रॉपर इसने हेडिंग, प्रॉपर हर चीज़, आपका पूरा ब्लॉग रेडी है। बस आपने इसको लगा के सो जाना है और पोस्टिंग होती जाएगी और पैसे बनते जाएंगे आपके। और इसको दोबारा उठाते हैं, दूसरी पोस्ट देखते हैं कितनी देर में होती है। अच्छा, डिपेंड करता है इसके ऊपर कि आपने कितने वर्ड का करना है। अगर आप इसको कहते हैं कि जी आपने 2000 वर्ड का कंटेंट करना है तो आप इसको 2000 वर्ड का भी लिख सकते हैं। अगर आपने 5000 वर्ड का करना है तो 5000 वर्ड का भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है किसमें। और अगर हम इसको थोड़ा सा और मॉडिफाई करें तो हम इसके अंदर पिक्चर भी ऐड कर सकते हैं, वो भी it's not a big deal. ये सेकंड जो है इसका पोस्ट आ गई है, देख लें। सो आई होप सो कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। आफ्टर लॉन्ग टाइम इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि रेगुलर वीडियो इसी तरीके से अपलोड करूँ। uh, अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर लाजमी कीजिएगा और कमेंट्स में अपनी राय लाजमी दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।